Hey guys, welcome back to the video. And आज का पहला सवाल निशांत कुमार यादव की तरफ से। भैया जी एक सवाल है मेरा, मैं चाहता हूँ वन सी आर का वैल्यू हो जाए फिफ्टीन ईयर में और मुझे इन्वेस्टमेंट सिर्फ पाँच छः साल तक करना है, फिर परे मुझे एक पोर्टफोलियो बना कर दो जिसे मैं इन्वेस्ट कर सकूँ। चलिए हम कैलकुलेशन करते हैं कि कितना इन्वेस्टमेंट आज से पाँच साल तक करना पड़ेगा और पाँच साल में कितना पैसा जमा हो जाए कि वो अगले दस साल में वन सी आर हो जाए। अब क्योंकि क्योंकि पंद्रह सालों तक इस पैसे को छोड़ना है ऑलमोस्ट, तो यहाँ पे पूरा पैसा हम Small Cap के अंदर भी डाल सकते हैं, वॉलेटिलिटी से हमें कोई मतलब नहीं है, रिटर्न ज़्यादा से ज़्यादा चाहिए। हम यहाँ पे एक्सपेक्ट कर रहे हैं पूरा पैसा जब हम Small Cap के अंदर डाल रहे हैं तो 15 इयर्स जो पूरा एक बड़ा टाइम पीरियड है वैसे में हमें 18 परसेंट के आसपास का रिटर्न मिल जाए। हो सकता है इससे ज़्यादा भी रिटर्न मिल सकता है, ज़्यादा चांसेस है कि इससे ज़्यादा रिटर्न मिलेगा, इससे कम रिटर्न मिलने के कम चांसेस है। चलो अगर हम मंथली SIP करते हैं ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ की अगले पाँच सालों तक, आज स्टार्ट किया अगले पाँच साल तक SIP की हर महीने बीस हज़ार रुपये की, अठारह परसेंट का अगर उस पर रिटर्न हमें मिल जा रहा है तो इन द एंड उन्नीस दशमलव पाँच तीन मतलब nineteen point five three lakh, साढ़े उन्नीस लाख रुपए जमा हो जा रहे हैं। हमारा Target था यहाँ पे 20 लाख जमा करने का। तो अगर रिटर्न में थोड़ा ऊपर नीचे हुआ या बीच में आपने कभी लमसम भी किया तो ये 20 लाख का Target यहाँ पे अचीव हो जाएगा। सबसे पहला हमारा Target है कि हमें पाँच सालों में 20 लाख रुपए जमा कर लेने हैं SIP और इंटरेस्ट मिलाकर, जो कि बीस हज़ार रुपये हर महीने अगर हम करते हैं सिर्फ Small Cap में इन्वेस्ट तो बहुत ज़्यादा चांसेस है कि वो कंप्लीट हो जाएगा। चलो इसके बाद हमारा आता है सेकंड स्टेप। अब इस 20 लाख रुपए को अगर हम छोड़ देते हैं जैसा है वैसा ही अगले 10 सालों तक, और ये 18 परसेंट की रेट से ग्रो होते रहता है। अगेन जो बहुत ज़्यादा चांसेस है कि 18 परसेंट से आपको ज़्यादा मिल सकता है, कम चांसेस है कि 18 परसेंट से कम मिलेगा, क्योंकि हमारा पूरा पूरा पैसा Small Cap में जा रहा है। और लास्ट टेन ईयर्स का भी देखते हैं तो Small Cap का कैटेगरी एवरेज रिटर्न 19 परसेंट से ज़्यादा है। तो यहाँ पे जो हमारी वैल्यू है अगले 10 साल में इस 20 लाख रुपए की, वो 1.05 करोड़ हो जाती है। तो यही प्लानिंग होनी चाहिए अगर ऐसी इन्वेस्टमेंट हमें करनी है तो बीस हज़ार रुपये पाँच साल तक इन्वेस्ट करना है एंड उसके बाद उस पैसे को जैसा है वैसा ही छोड़ देना है अगले 10 सालों तक। तो 15 इयर्स के टाइम पीरियड में हमें वन सी आर का Target अचीव हो जाएगा। अगर पूरा 15 सालों तक ही हमें SIP करनी है तो आ, फिर उसकी जो SIP की अमाउंट है वो कम हो जाएगी। बारह हज़ार रुपये अगर पूरे पंद्रह साल तक हम SIP करते रहते हैं तो अगर पूरा Small Cap में करते हैं तो 18 परसेंट के रेट से 1.1 करोड़ का जो Target है वो अचीव हो जाएगा।
तो अगर पूरा पंद्रह सालों तक करना है तो बारह हज़ार रुपये हर महीने करके अचीव कर सकते हो। अगर पहले पाँच साल करना है फिर उसके बाद नहीं करना है तो बीस हज़ार हर महीने अगले पहले पाँच साल तक करना होगा। और सिंपल है, यहाँ पे कुछ पोर्टफोलियो बनाने के भी अलग से ज़रूरत नहीं है। अगर आपको पूरा यही Target है तो सीधा Small Cap के अंदर ही पैसा, अच्छे Small Cap देखो जो लास्ट लाइक फाइव ईयर से टेन ईयर से अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं और उन्हीं में से दो से तीन Small Cap उठाओ और वहीं पे इन्वेस्टमेंट करते जाओ। इसमें कुछ भी बहुत ज़्यादा साइंस, बहुत ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है।